Laryngitis kya hai, laryngitis क्या, laryngitis का ट्रीटमेंट है। यस दोस्तों, बात करते हैं आज myself doctor Sunil Tanwar, director Jaipur Doorbeen hospital and Naksh rhinoplasty centre. पर दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करना है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलता रहे। दोस्तों बहुत बार आपने देखा होगा जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको मेंशन करता है आपको laryngitis है। दोस्तों बात करते हैं कि क्या ये laryngitis है। दोस्तों laryngitis वर्ड बना है लैरिंग्स। लैरिंग्स बोलते हैं इंग्लिश में हम स्वर यंत्र, जहाँ पे हमारा आवाज़ का प्रोडक्शन होता है उसको हम लैरिंग्स बोलते हैं। एंड जो हमारा लैरिंग्स है उसके अंदर की जो कोटिंग है, जो म्यूकोजा है, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन होना, उसमें सूजन आना, जिसको हम laryngitis बोलते हैं। सो laryngitis क्यों होता है, उसका क्या कारण होता है? दोस्तों laryngitis का जो कारण की हम बात करते हैं, वन ऑफ जो मोस्ट कॉमन कारण है इन्फेक्शन। जब इन्फेक्शन होता है, बच्चों में हो सकता है, बड़ों में हो सकता है, अडल्ट में हो सकता है, वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन के कारण क्या होता है दोस्तों, अंदर जो हमारी म्यूकोजा है उसमें जब स्वेलिंग आ जाती है, कंजेशन होता है, इन्फ्लामेशन होता है, तो वो laryngitis डेवलप होता है। इसके अलावा दोस्तों जो एक कॉमन कारण रोजमर्रा की ज़िंदगी में हम देखते हैं, पॉल्यूशन। पॉल्यूशन के कारण भी जो क्या है laryngitis एक कॉमन चीज़ है। इसके अलावा जो स्मोकिंग जो हम करते हैं वो एक डायरेक्ट कारण है कि दोस्तों जब हम स्मोकिंग करते हैं तो जो पूरा स्मोक है वो हमारा, जैसे अगर आपको ध्यान रहे तो जो हमारा लैरिंग्स है वो एक रिसेप्शन है हमारे लंग्स का, क्योंकि जो हमारे लंग्स की जो हमारी ओपनिंग है वो इस लैरिंग्स के बीच के अंदर एक वोकल कॉर्ड्स होते हैं दो, एंड इस वोकल कॉर्ड के थ्रू सारी जो है ये एयर जो है अंदर जो है लंग्स में जाती है और इस एयर के साथ में ही जो है स्मोक जाता है। सो दोस्तों उसके कारण भी laryngitis डेवलप होती है। सो दोस्तों इन्फेक्शन, पॉल्यूशन, स्मोकिंग एंड इसके अलावा आपको जो एसिडिटी, जिनको बहुत ज़्यादा एसिडिटी रहती है, उस गैस्ट्रोइसोफेजियल जो रिफ्लेक्स डिजीज होती है उसके कारण भी laryngitis होती है। दोस्तों इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट जो कारण ये और होता है, जैसे हमारा जो लाइफ स्टाइल के अंदर जिन लोगों को बहुत ज़्यादा एक्सेसिव बोलने का काम होता है, जो बस कंडक्टर होते हैं, टीचर होते हैं, सिंगर होते हैं, पॉलिटिशियन होते हैं, जिनको वोकल कॉर्ड का एक्सेसिव यूज आता है, उनको भी laryngitis होता है। सो दोस्तों जाना आपने ये वो कारण है laryngitis के। अब इस laryngitis में दोस्तों अगर जिसको रहता है उसका ट्रीटमेंट क्या है कि सबसे पहले अगर आपको इन्फेक्टिव laryngitis है तो दोस्तों डॉक्टर जैसे उसके एसोसिएटेड सिम्टम्स होते हैं या एक डायग्नोसिस के लिए एक FOL test होता है, फाइब्रोप्टिक लैरिंगोस्कोपी, जिसके माध्यम से हम टेलीस्कोप से क्या है लैरिंग्स को देख लिया जाता है, हमें तुरंत पता लगा दिया जाता है कि ये किसके कारण है। एंड जो भी उचित एंटीबायोटिक, कुछ डिकंजेस्टेंट, कुछ एंटी इन्फ्लामेटरी की मेडिसिन दी जाती हैं और उससे ट्रीट होता है। साथ में दोस्तों लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप स्मोकर हो और आप रोज़ दवाई लेते हो तो आप ठीक नहीं होंगे, क्योंकि स्मोकिंग आपको कम करनी पड़ेगी और बंद करनी पड़ेगी। इसके अलावा प्रोफेशनल जो है दोस्तों, अगर आप एक टीचर हो, आप बस कंडक्टर हैं या जैसे पॉलिटिशियन है, आप म्यूजिशियन हो जहाँ बहुत ज़्यादा वोकल कॉर्ड का यूज आता है, सो दोस्तों वो भी आपको थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना होगा। जब आपको laryngitis है तो आपको वोकल कॉर्ड का यूज आपको कम लेना होगा, ये एक बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको पॉल्यूशन ऐसा एरिया में रह रहे हो या आपको डॉक्टर ने एसिडिटी की प्रॉब्लम बताई है और आपको एक गोली मॉर्निंग में दिया है तो वो आपको लेना होगा, नहीं तो ये प्रॉब्लम आपको कंटिन्यू बार बार चलती रहेगी एंड आपको बार बार गला क्लीन करना होगा। लाइक <clears throat> यो हम बार बार हॉकिंग करेंगे, आपकी आवाज़ की क्वालिटी आपको बार बार चेंज होगी, आपको कोई भी चीज़ सोलो करोगे तो थ्रोट के अंदर पेन होगा एंड आपको बार बार हमेशा इस laryngitis के कारण प्रॉब्लम रहेगी। सो दोस्तों एक वर्ड था laryngitis जिसने आपको कितना लाइफस्टाइल ने मॉडिफिकेशन किया, आपकी आवाज़ चेंज होगी, ऑफिस में आप बात नहीं कर सकते, चार आदमियों के सामने अपनी आवाज़ पुटअप नहीं कर सकते, जो आप अच्छे सिंगर थे आपकी आवाज़ ख़राब होगी। इसलिए आपने इसके कारण को जाना और अपना उचित कारण जान के डॉक्टर को प्रॉपर कंसल्ट करके इसका हमें ट्रीटमेंट कराना चाहिए और हमारा जो है बिल्कुल जो हमारी ओरिजिनल जो आवाज़ है और जो थ्रोट में आपको प्रॉब्लम है उससे हमें बचा जा सकता है। Thank you.